ओम सिरी गनेशा नमदोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 13 मार्च सौंबार के रासी फलक के बारे में कीह दिन करक राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा, किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा, इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनिश और वियापार कैसा रहेगा, और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा करकराशी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज आप पिछली कुछ कमियों से सीख लेकर अपनी दिन चरिया में और भेतर सुधार लाने की कोशिस करेंगे जिसमें आप सफल भी होंगे और इस तरह की कोशिस से लोगों के साथ सम्बंदों में आश्चर्य जनक सुधार आ जाएगा दोस्तो आज प्रतिष्ट लोगों से भी मुलाकात लाबदायक और सम्मान जनक रहेगी तथा उनके साथ समय व्यातित करना और सामाजिक गतिविद्यों में भाग लेना आपके व्यक्तित में और अधिक निखार लाएगा आज रुके हुए काम बन सकते हैं उन पर अपना ध्यान अधिक केंदरित रखें आज घर में कोई मांगलिक कारेशंपन होने की भी संभावना है जिससे परिवार में प्रसंदता का माहौल रहेगा साथ ही आज का समय आपके लिए कुछ नई उपलब्दियों का निर्माण कर रहा है जो की भविस्य में आपके लिए बहुत ही अधिक फायदेबंद साबित होंगी दोस्तो अपनी योजनाओं को सुरू करने से पहले एक बार पुनहें उस पर सोच विचार अवश्य करें आज आपको कोई महतपउन कारे की सूच न मिलेगी उसे नजर अंदाज बिलकुल ना करें दोस्तो आज आपके साथ कुछ ऐसा घटित होने वाला है जिससे आपको लगेगा कि किसी का आसिरवाद आपके उपर है अपनी पृतिभाओं को पहचाने और पूरी उर्जा के साथ अपनी दिन्चरिया वेकारे प्रणाली पर ध्यान केंद्रित रखें दोस्तो रिष्टेदारों का घर में आज आगमन होगा आपसी मेल मिलाप घर में खुसियां और सुकून लेकर आएगा साथ ही किसी परिवारिक व्यक्ति की किसी भेतरीन उपलब्दी पर घर में आज जसन का माहूल भी होगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आज वरिष्ट तथा अनुबवी लोगों से सला लेने में आप परेज ना करें उनका मार्ग दर्सन वे सयोग आपके मनोवल को और अधिक बढ़ाएगा व्यर्थ की बाहरी गतिविद्यों में समय नश्ट आप ना करें नकारात्मक प्रवर्ती के लोगों से दूरी बना कर रखें वे आपको आपके लक्षे से भटगा सकते हैं और किसी प्रकार का आर्थिक लुकसान और मान हानी की भी आज संभाव ना है वे ध्यार्ती अपनी डगमगा सकती है इसलिए बजट बना कर चलना जरूरी है कभी कभी आपका एहम और क्रोध पूर्ण श्वयभाब परिस्तितियों को दूसित कर सकता है इस बात का आप ध्यान अवश्य रखें दोस्तो साथ साथ अपने सुब चंतकों पर किसी भी प्रकार का विचार विमर् कार्यों को लेकर कागजातों में कोई दिक्कत आज आ सकती है परन्तु जरासी भी समझदारी और समझ बूज से काम बहुती आसानी से बन जाएंगे आज रूपे पैसे का लेंदेन ना ही करें तो अच्छा है दोस्तों अपने बजट को ध्यान में रखकर आप खर्च करें क कोई पैत्रिक संपत्ती संबंदित मसला उठने से हलकी फुलकी नोक जोक हो सकती है विवेक और समस्दारी से आप काम लें तो भैतर होगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लवलाइट कैसी रहने वाली हैं दोस्तों परिवार के साथ मनुरंजन संबंदित कारों में स इसकी वज़े से आपके आपसी संबंदों में काफी मधूरत आएगी पती-पतनी के संबंद खुशनुमा रहेंगे सौपिंग और मौज बस्ती में आज समय व्यतित होगा प्रेम संबंदों को भी परिवारिक शुकरती प्राप्त होगी व्यवसाय और परिवार दोनों टूता नहीं आएगी और आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत रहेंगे दोस्तों बात कर लेते हैं जब का वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों पार्टनर्शिप संबंदित कारों में लाबदाएक आज प्रिस्तितियां बन रही हैं कार्रे को विस्तरित करने सं मंदित योजने भी आज बनेंगी नोकरी पेश व्यक्तियों के कामकाज आज ज्यादा रहेंगे प्रतिष्ट लोगों से अपने संपरकों को आप और अधिक मजबूत करें उनके दोरा आपके वैवसाय में नए ओर्डर और अनुमंद प्राप्त हो सकते हैं सरकारी सेवारत व्यक्तियों के ऊपर अतिरिक्त कार्य भर रहेगा आप अपनी योग्यता वै काबलियत दोरा अपने प्रतिष्ठान में कुछ बदलाव लाने की कोशिश करेंगे और उसमें आप सफल भी रहेंगे कुछ नए जन संपर्ग भी आज इस्थापित होंगे ऑफिस में बॉस व आपके काम से संतुष्ट रहेंगे वैवसाइक गतिविद्यों को सुचारों रूप से चलाने के लिए करमचारियों के सुझाव को आप अधिक ध्यान में रखें जिससे आप बहतरीन निर्न ले पाएं दोस्तों नौकरी में आप अपने काम के प्रति किसी भी प्रकार की ल बढ़ाएगा दोस्तों साती सात कारे छित्र में आप सभी गतिविद्यों को सुचारों रूप से नियंतरित करेंगे अपनी कारे प्रणाली दूसरों के सामने जाहिर ना करें कोई इसका नाजायज फायदा उठा सकता है नौकरी पेसा व्यक्तियों की उनके उचित काम के लिए तारीफ और साख बनेगी जिससे उनका मन काफी प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वारा है दोस्तों आज आपका स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा परंतु जादा काम के दवाब की बज़े से पैरों में दर्द और ठकान म क्याम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपए क्या हैं दोस्तों आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद भगवान शिव को जल में सफेद तिल मिलाकर अर्पित करें और साथी साथ महामर्तिज्य मंत्र का 108 बार जाप आप रुद्रक्ष की माला से अवश्य करें ज्यां दोस्तों ऐसा करने मात्र शेही भगवान भुलेनात बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे यो भी आपके जीवन में परिशाने चल रही हैं समस्त परिशन यो कांत करेंगे और आपकी समस्त मनों कामने भगवान भुलेनात के आशिरवाद से अवश्य ही बूर्ण होंगी और आपके सबी कारने बहुत यासानी से बनके चले जाएंगे दोस्तों भगवान भुलेनात का आशिरवाद आपको प्राप्त हो शच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै भुलेनात अवश् दन्यवाद